rewa तथा मऊगंज जिले के आठ विधानसभा क्षेत्रों में प्रातः सात बजे कड़ी सुरक्षा के बीच मतदान आरंभ हुआ है। मतदान शुरू होते ही कई मतदान केंद्रों में मतदाताओं की लंबी लंबी कतारें देखने को मिली। उत्साह के माहौल में बुजुर्गों, दिव्यांगों, महिलाओं तथा पहली बार मतदाता बने युवाओं ने उत्साह के साथ मतदान किया है। जिले में सैकड़ों मतदान केंद्रों को आकर्षक ढंग से साज सज्जा करके पिंक बूथ तक आदर्श मतदान केंद्र बनाया गया। मतदान को लेकर मतदाताओं में जबरदस्त उत्साह रहा। शाम तक जिले में लगभग अड़सठ प्रतिशत मतदान हो चुका था। जिले में सभी मतदान केंद्रों में शांतिपूर्वक मतदान संपन्न हुआ। कलेक्टर एवं जिला निर्वाचन अधिकारी प्रतिभा पाल तथा पुलिस अधीक्षक विवेक सिंह शांतिपूर्वक मतदान कराने को लेकर लगातार प्रयासरत रहे हैं। जिले भर में भ्रमण एवं संबंधित अधिकारियों को समय समय पर उचित दिशा निर्देश देते रहे, जिसके चलते आज शांतिपूर्वक मतदान संपन्न हुआ है। मतदान के दौरान भारत तिब्बत सीमा पुलिस अर्धसैनिक बलों की 19 कंपनियां जिले भर में तैनात रहीं। इनके अलावा नगर सेना की 1600 जवान, जिला पुलिस बल के 1200 से अधिक जवान तथा विशेष पुलिस अधिकारी के रूप में वन विभाग की कर्मचारी, आंगनवाड़ी कार्यकर्ता तथा कोटवार तैनात रहे। मतदान के बाद सभी ईवीएम इंजीनियर कॉलेज में बनाए गए स्ट्रांग रूम में रखी जाएंगी, जहां सीसीटीवी के साथ कड़ी सुरक्षा के इंतजाम भी किए गए हैं। आइए सुनते हैं rewa कलेक्टर प्रतिभा पाल ने क्या जानकारी दी है।
आज का जो rewa जिले में सभी आठ विधानसभाओं में मतदान हुआ है, तो अभी तक जो हम लोगों के पास फिगर आया वो लगभग 68 परसेंट कुल मतदान हुआ है। और अभी ये डेटा और बढ़ेगा क्योंकि अभी भी कुछ मतदान केंद्र जिसमें त्योंथर और rewa के हैं, साथ ही एक दो मतदान केंद्र मऊगंज के हैं जिसमें अभी मतदान चल रहा है। सभी 2014 मतदान केंद्रों पर शांतिपूर्ण मतदान हुआ। उत्साह के साथ में जो वोटर्स थे उन्होंने भाग लिया और मतदान केंद्रों के विजिट के दौरान हम लोगों ने देखा कि हर आयु वर्ग के लोगों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। नए वोटर्स, इस बार जो अपनी वोटर लिस्ट थी उनमें महिला वोटर्स के नाम बहुत प्राथमिकता से जोड़े गए थे, उन्होंने बहुत उत्साह से भाग लिया। तो सभी जगह शांतिपूर्वक कानून एवं व्यवस्था के साथ पूरा मतदान संपन्न कराया गया है। अभी आज चूँकि अपने सभी मतदान दल अपनी सामग्री सहित वापस आएंगे रात तक, और फिर जो पोल्ड ईवीएम है उनको यहाँ इंजीनियरिंग कॉलेज में ही सेंट्रलाइज तरीके से सभी के स्ट्रांग रूम बनाए गए हैं और स्ट्रांग रूम में वो पोल्ड मशीनें रखी जाएंगी और आगे की फिर जो अपनी काउंटिंग की तैयारी है, प्रशिक्षण और बाकी तैयारियां वो आगे शुरू होंगी।
कैसा उत्साह था मैडम मतदाताओं के?
मतदाताओं में इस बार अच्छा उत्साह हम लोगों को देखने को मिला है। कुछ विधानसभाएं, कुछ ऐसे पोलिंग स्टेशन जिनमें पिछली बार वोटिंग परसेंटेज कम रहा था, वहाँ स्वीप की अच्छी एक्टिविटीज़ की गई, जिससे कि मतदाताओं को जोड़ा गया, उनको मतदान के विषय में अवगत कराया गया, क्या महत्व है, कैसे वोट देना है। तो उसकी वजह से इस बार rewa में बेहतर मतदाताओं का जो वोटिंग परसेंटेज बढ़ा है वो हम लोगों को देखने को मिल रहा है। और सभी विधानसभाओं में लगभग जो एवरेज है ज़िले का, उतना वोटिंग लगभग सभी विधानसभा में हुई है। फाइनल फिगर एक बार और जब सारा डेटा कंपाइल हो जाएगा तो हम लोग बताने की स्थिति में रहेंगे।
ये मशीन वगैरह की क्या सुरक्षा व्यवस्था रहेगी वो रखने की?
जो अपनी पोलिंग मशीनों, पोलिंग बूथ से जो मशीनें पोल्ड ईवीएम से आ रही हैं, उनके लिए आठ, हर एक विधानसभा का एक स्ट्रॉन्ग रूम यही इंजीनियरिंग कॉलेज में बनाया गया है। अपने जो स्ट्रॉन्ग रूम है वो सभी में सीसीटीवीज लगे हुए हैं। इसके अलावा कॉरिडोर में और पूरे कॉलेज परिसर में सीसीटीवी लगाया गया है। साथ ही जो सीएपीएफ का डिप्लॉयमेंट है वो एज पर नॉर्म्स किए गए हैं ताकि पर्याप्त सुरक्षा बल रहे। इसके अतिरिक्त सभी जो कैंडिडेट्स हैं उनको ये सूचना भी दी गई है, यदि वो भी यहाँ आकर के अवलोकन करना चाहते हैं, जो स्ट्रॉन्ग रूम बने हैं, तो वो सभी भी राइटिंग में सबको सूचना दी गई है, सभी आमंत्रित हैं। और स्ट्रॉन्ग रूम के संबंध में निर्देश हैं कि प्रत्येक दिन आरओ उनका विजिट करेंगे और डीओ भी तीन से चार दिन में उनका विजिट करेंगे जब तक कि काउंटिंग नहीं हो जाती। तो इस तरीके से ये फुल प्रूफ स्ट्रॉन्ग रूम की सुरक्षा व्यवस्था जमाई गई है ताकि किसी भी प्रकार का कोई कंफ्यूजन किसी के मन में ना रहे।
अभी मशीन वगैरह सभी आ गई हैं ज़िले से।
अभी सभी मतदान केंद्रों में अपने यहाँ चूँकि अच्छी क्यू थी, अच्छी भारी भीड़ थी सभी मतदान केंद्रों में, और अपने जो मतदान केंद्र है उनके डिस्टेंस भी है। अपना जो मऊगंज है, त्योंथर है, तो वहाँ से आने वाली टीम्स रवाना हो रही हैं। लगातार बसों के रवाना होने की सूचना मिल रही है। जो जीपीएस ट्रैकिंग की टीम है वो लगातार ट्रैक कर रही है। साथ ही जो कम्युनिकेशन की टीम है वो लगातार पोलिंग पार्टी इसके संपर्क में है। तो अपनी टीम्स आना शुरू हो जाएंगी बहुत जल्दी और लगभग हम लोग अपेक्षा कर रहे हैं कि 12 से 2 बजे के बीच में अपनी सभी टीम्स वापस यहाँ आ जाएंगी और सामग्री का मिलान करा के, कुछ सामग्री जो बहुत महत्वपूर्ण होती हैं उन सामग्री को परीक्षण करा के, उनकी भली प्रकार से उनका अवलोकन करा के अपना सामग्री जमा करके यहाँ से रवाना होंगे।